तुलसी की सूखी पत्तियाँ चमकाएंगी आपकी किस्मत, जाने कैसे किया जाता है इस्तेमाल। आमतौर पर तुलसी की हरी पत्तियों का इस्तेमाल पूजा पाठ में किया जाता है, लेकिन तुलसी की सूखी पत्तियों के भी कई लाभ बताए गए हैं। मान्यता है कि तुलसी की सूखी पत्तियों के इस्तेमाल से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बेहद पवित्र माना जाता है। तुलसी के बिना भगवान विष्णु की पूजा संपूर्ण नहीं होती है। मान्यता है कि इसमें माँ लक्ष्मी का वास होता है। माना जाता है कि तुलसी में रोजाना जल देने और इसके नीचे सुबह शाम दीपक जलाने से जीवन में सौभाग्य आता है। इसके अलावा तुलसी की सूखी पत्तियाँ भी बहुत अधिक महत्व रखती हैं। आइए जानते हैं तुलसी की सूखी पत्तियों के चमत्कारिक फायदे। देवी लक्ष्मी की कृपा हर कोई चाहता है। सब चाहते हैं कि देवी लक्ष्मी उन पर हमेशा मेहरबान रहे और उनके घर में कभी भी धन संपत्ति की कमी न हो। इसके लिए लोग तरह-तरह के उपाय भी करते हैं और जीवन में धन कमाने के लिए कड़ी मेहनत भी करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि धन से जुड़ी समस्याओं का अंत नहीं होता है। ऐसे में तुलसी के सूखे पत्ते आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होते हैं। आपको तुलसी की सूखी पत्तियों को इकट्ठा करना है और उन्हें लाल रंग के कपड़ों में बांधकर अपनी तिजोरी या धन रखने वाले स्थान पर रखना है। इससे आपके ऊपर देवी लक्ष्मी की कृपा बनेगी और साथ ही आर्थिक उन्नति भी होगी। कई बार ऐसा होता है कि घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो जाता है, तो ऐसे में व्यक्ति को चाहिए कि वह तुलसी के कुछ सूखे पत्ते ले और उन्हें गंगा जल में डाल ले। उसके बाद उस जल को पूरे घर में छिड़काव करे। ऐसा करने से घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। आप चाहे तो आप रोज भी यह कार्य कर सकते हैं। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं होगा और घर में खुशहाली का वातावरण बना रहेगा। भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप को लड्डू गोपाल जी कहते हैं। लड्डू गोपाल जी को स्नान कराते समय आप उनके जल में तुलसी के सूखे पत्ते डाल सकती हैं। यह बहुत शुभ माना जाता है। आप चाहे तो अपने स्नान के जल में भी तुलसी के सूखे पत्ते मिला सकती हैं। इससे शरीर में जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वह निकल जाती है। भगवान श्री कृष्ण को तुलसी कितनी प्रिय है यह सभी जानते हैं। भगवान श्री कृष्ण का भोग बिना तुलसी के पत्ते अधूरा माना जाता है। भगवान श्री कृष्ण के भोग के लिए आप पंद्रह दिनों तक तुलसी की एक पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं। सूखी हुई तुलसी के पत्तियों को पढ़ाई करने वाले बच्चे अपने कॉपी किताब के बीच में रख सकते हैं। इससे पढ़ाई में मन लगता है और सभी कार्य सकारात्मक रूप से पूरे होते हैं।
अगर आपके पास तुलसी की ढेर सारी सूखी हुई पत्ती इकट्ठा हो गई है तो आपको उसका पाउडर बनाकर खाने में इस्तेमाल करना चाहिए। इससे खाने का स्वाद तो अच्छा होगा ही, साथ ही सेहत के लिहाज से भी यह बहुत अच्छा होगा। अगर तुलसी की ढेर सारी पत्तियां आपके पास इकट्ठा हो गई है तो आप इसका इस्तेमाल नहीं करना चाह रही तो आप तुलसी के गमले में ही इन पत्तियों को गाड़ सकती हैं, यह गलकर खाद बन जाएगी। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको तुलसी की पत्तियों की ये ज्योतिष उपाय पसंद आए होंगे। आप भी उन्हें अपना कर देखें। आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक अवश्य करें। आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली रोचक जानकारी की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।